मेरे प्यारे तरोणा तरोणियों, आज भी पिछले कक्षा में जो चर्चा किये थे, उसी विचार को याने युवावन से नामक गद्य को आगे बढ़ावोंगा। आप सभी ध्यान से पाट्टे पुस्तक को देखना चाहिए। हम देख सकते हैं कि एक तता दूसरे मनुश्य के बीच अंतर होने का कारण। उसका अपने आप में विश्वास होना और ना होना ही है। अंतर का मतलब है विश्वास होना या ना होना। अपने आप में विश्वास होने से सब कुछ हो सकता है। कि देखिए आपस में मैं और आप आप और मेरे बीच में यह विश्वास से काम करना या निबाना चाहिए अगर उसकी कमी होने से व्यवाहार या कार्या या कर्तवियां टीक नहीं होगा मैंने अपने जीवन में इसका अनुवो किया है अब भी कर रहा हूँ और जैसे जैसे मैं बड़ा होता जा रहा हूँ मेरा विश्वास और भी दुरुड़ा होता जा रहा है तेकि कितना बड़िया बात कह रहे हैं स्वामी विवेक अनंद जी जब हम चार साल के रहते हैं तब हो तोड़ा सा विश्वास कम रहते हैं उसी तरह आठ साल आठ साल के बाद 12 साल 12 साल के बाद 16 या 18 साल के बाद इसी तरह विश्वास बढ़ते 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 जाएगा अगर किस को किस तरह का जो जवाब देना है इस तरह का जो विश्वास हमें बढ़ते जाता है बढ़ते जाने से क्या हो जाएगा अपने आप हम हमारा व्यवहार में व्यवहार हम कर सकते हैं प्रतेक आत्मा ही अव्यक्त ब्रह्महा है ब्रह्महा येवं अंतह प्रकुर्ती दोनों का नियतन कर इस अंतर निहित ब्रह्मह स्वरूप को अभिवेक्त करना ही जीवन का धेया है धेया मकसद लक्षया कर्मा भक्ति योग या ज्ञान के दवारा इन में से किसी एक के दवारा या एक से अधिक के दवारा या सब के सम्मिलत के दवारा यह धेया प्राप्त कर लो और मुक्त हो जावो देखो इस तरह सब के सामने ये देयों को हम क्या करना चाहिए प्राप्त करना चाहिए नहीं तो हम उस काम से हम बिचुड कर हम नहीं रह सकते हैं इसलिए मुक्त हो जाओ हम हमारा जिम्मेदारी जो है वो करके हम मुक्त याने आजादी के साथ रहने के बारे में हम सोचना चाहिए यहीं धर्म का सर्वस्वा है मता मतांतर विधी या अनुष्टान ग्रंता मंदिर ये सब गवण हैं देखे ये बहुतिक तोर पर हम जो करते हैं ये बहुत गवण बाते कह रहे हैं स्वामी विवेकानंद जी इसलिए यदि यीश्वर है तो हमें उसे देखना चाहिए यदि आत्मा है तो हमें उसकी प्रत्यक्षा अनुभूति कर लेनी चाहिए अन्यता उन पर विश्वास ना करना ही अच्छा है डोंगी बनने की अपेक्षा स्पष्ट रूप से नास्तिक बनना अच्छा है देखो ये दिकावा करते हैं कुछ लोग याने उनके मन में अलग बावना ये रहते हैं मगर ये गर्दन के उपर से अलग बाते जो करते हैं गर्दन के उपर से जो बाते करते हैं वो दिकावा जाने मैं आपके साथ अच्छे विश्वास के साथ रह रही हूँ या रह रहा हूँ वैसा निशाना बस असलियत से विश्वास नहीं रहते हैं वो डोंगी है वो डोंगी इसलिए हम उस तरह ना बनने से बनने के बदले हम क्या करना चाहिए विश्वास रख के काम करना चाहिए डोंगी क्यों बनना चाहिए बनने से अच्छा नहीं रहेगा नास्तिक बनना अच्छा है डोंगी के बदले नास्तिक बनना एक विचार ले लो उसी एक विचार के अनुसार अपने जीवन को बनावो उसी को सोचो उसी का स्वप्र देखो और उसी पर अवलम्बित रहो अपने मस्तिश का मांसपेशियों सनायुवों और शरीर के प्रत्येक भाग को उसी विचार से वोतप्रोत होने दो और दूसरे सब विचारों को अपने से दूर रखो यही सफलता का जो रास्ता है और यही वह मार्ग है जिसने महान धार्मिक पुरुशों का निर्मान किया है देखो कितना सबसे बड़िया मजबूत बात स्वामी विवेक अनंद जी के द्वारा हो रही है जिसको हम समझ कर बाते करना चाहिए या काम करना चाहिए देखो और एक बार उसी एक विचार के अनुसार अपने जीवन को बनावो उसी को सोचो उसी का स्वपन देखो और उसी का अवलंबित रहो देखो अपने मस्तिश का मानसपेशियों सनायुवों और शरीर के प्रत्थेक बाग को उसी विचार से वो तो प्रोत होने दो और दूसरे सब विचारों को अपने से दूर रखो बाकी सभी विचार जो आते हैं उसको दूर रखना चाहिए यही सफलता का जो रास्ता है और यही वह मार्ग है जिसने माहान धार्मिक पुरुषों का निर्मान किया है इस तरह जो आगे बढ़ते हैं न वो माहान धार्मिक पुरुषों का निर्मान वो विचार से अपने आप हो जाएगा मैं अभी तक के सभी धर्मों को स्वीकार करता हूँ और उन सब की पूजा करता हूँ मैं उन से उन में से प्रतेक के साथ यिश्वर की उपासना करता हूँ वे स्वयम चाहे किसी भी रूप में उपासना करते हूँ मैं मुसल्मानों की मस्दिद में जाऊंगा मैं इसाईयों के गिरिजा में क्रास के सामने गुटने टेक कर प्रार्तना करूंगा मैं बॉद्ध मंदिरों में जाकर बुद्ध और उनकी शिक्षा की शरण लूँगा मैं जंगल में जाकर हिंदु वंग के साथ ध्यान करूंगा जो हृदयस्त जोतिस्वरूप परमात्मा को प्रत्यक्ष करने में लगे हुए है यह प्रत्यक्ष करने में लगे हुए है ना उसी तरह विश्वास के साथ डोंगी बनने के बदले नास्तिक रूप में अपना जो काम में जो आगे बढ़ेगा इसको इस तरह प्रत्यक्षा जोतिस्वरूप परमात्मा को प्रत्यक्षा करने में लगे हुए हैं देखना चाहिए काम में ही बगवान को देखना पढ़ता है या देखना चाहिए अगर हमारा काम या बातचीत अगर ठीक टक रहने से हम कुछ भी कर सकते हैं नहीं तो नहीं होगा डोंगी कहते हैं या दिकावा जो कहते हैं शिक्षा वीविदा जानकारियों का डेर नहीं है डेर समुहा राशी जो तुमारे मस्तिश्कु में ठूस दिया गया है ठूसना याने अत्यदिक भर्ना और जो आत्म साथ हुए बिना वहां आज जन्म पड़ पड़ा रहकर गड़बड मचाया करता है हमें उन विचारों की अनुबूती कर लेने की आवश्यकता है जो जीवन निर्मान, मनुश्य निर्मान तता चरित्र निर्मान में सहायक हो देखिये हमें उन विचारों की अनुबूती कर लेनी चाहिए यहने एक्स्पीरियंस अनुबू लेने की आवश्यकता है जो जीवन निर्मान, मनुश्य निर्मान तता चरित्र निर्मान में सहायक हो याने होगा यदि आप केवल पांच ही परके हुए विचार आत्मसात कर उनके अनुशर अपने जीवन और चरित्र का निर्मान कर लेते हैं तो आप पूरे ग्रंताले को कंटस्ट करने वाले के अपेक्षा अधिक शिक्षित है इसलिए कहते हैं कि कनड़ा में ये काहवत है देशा सुत्त कोशा वोदू ये कोश से भी ज्यादा सा ज्यादा ग्यान देश को बटकने से गूमने से हमें मिलता है ऐसा बुजुर्ग हमारे बुजुर्ग जो कहते हैं इसी तरह स्वामी विवेक अनंद जी भी कह रहे हैं अपने भाईयों का नेत्रुत्व करने का नहीं वरन उनकी सेवा करने का प्रयत्न करो देखो नेत्रुत्व करने का नहीं याने मैज जही से कहता हो ना उस तरह वो करना है यह वो यह नहीं है उसके बदले उनकी सेवा करने का जो प्रयत्न करना है नेता बनने की इस कुरूर वुनमतता ने बड़े-बड़े जहां जोंको इस जीवन रुपी समुद्र में डुबो दिया है देखो उनके बात को हम सुनकर अगर उसको अनुसरन करने से वह हमें डुबो देते हैं इसलिए स्वायम अपने आप हमारे विचार के बारे में सोच कर समझ कर आगे बढ़ना चाहिए वैसा स्वामी विवे कानंद जी कह रहे हैं दूसरों के बात को सुनकर हम वो नहीं करना वो नहीं करना मतलब है अगर वो काम करने से हमें डुबो देते हैं हमारे स्वाभाव में संगटन का सर्वता अभाव है संगटन में अभाव कमी पर इसे हमें अपने स्वाभाव में लाना है इसका महान रहस्या है इर्शा का अभाव इर्शा द्वेशा अपने भाईयों के मत से सहमत होने को सदैव तयार रहो और हमेशा समझोता करने का प्रयास करो यही है संगतन का पूरा रहस्या समझ में आ रहे हैं न चात्रों मेरे प्यारे तरुण तरुणियों मैं तुम सब से यही चाता हूँ कि तुम आत्म प्रतिष्टा दलबंदी और इर्ष्या को सदा के लिए छोड़ दो और एक बार मेरे तरुण तरुणियों या नवयुवक युवतियों आत्म प्रतिष्टा दलबंदी और इर्ष्या को सदा के लिए चोड़ दो हमारे मन में या दिमाग में नहीं रखना चाहिए तुम्हें पृत्वी माता की तरह सहनशील होना चाहिए यदि तुम ये गुण प्राप्त कर सको तो संसार तुमारे पईरों पर लोटेगा ये है जीवन का राज या रहस्यमय बातों को सब के लिए हमारे भारत में रहने वाले वसुन्दरा के जो संतानों को स्वामी विवेकानंद सलाह दे रहे हैं इसको अगर हमारा जीवन में विश्वास के साथ अगर उसको पालन करने से जरूर जैसे संसार तुम्हारे पईरों पर लोटेगा देखो गिर पड़ेगा नवा युवको युवतियों और एक बार ये अंतिमा प्यारां मैं तुम सबसे यही चाहता हूं कि तुम आत्मप्रतिष्टा दलबंदी और यीर्शा को सदा के लिए चोड़ दो तुम्हे पृत्वी माता की तरह साहनशील होना चाहिए यदी तुम्हे गुण प्रात्त कर सको अगर इसी तरह गुण आप में अपने रग रग में अगर रहे तो संसार तुम्हेरे पईरों पर लोटेगा इस तरह साहनशील है इसलिए जो कहते हैं अंग्रेज में साइलेंस इस गोल्ड सिल्वरी स्टॉक जो कहते हैं उसी तरह हम क्या करना चाहिए हमेशा के लिए इस तरह साहनशील बनकर जो हम काम करना है वो करके आगे बढ़ना उचीता है इसके साथ ही युवावोन से नामक गद्या समाप्त हो जाएगा मेरे नवयुवक युवतियों इस तरह है इसके साथ ही अभी प्रश्ना जो है उसका उत्तर मैं बतावूंगा आप क्या कीजिया पेंसिल रख कर वो प्रश्न के सामने उत्तर लिखने के लिए तयार रहिए मेरे प्यारे नवयुवक युवतियों युवावोन से नामक गद्या का रजनाकार का जो नाम है स्वामी विवेकानंद इस गद्या का प्रश्न का जो उत्तर मैं बतावूंगा आप पेंसिल से प्रश्न के सामने लिखते जाई है पहला जो प्रश्न का उत्तर है स्वामी विवेकानंद का विश्वास किन पर है नवीन पीडी के नाव युवकोंपर आवर एक बार केह रहा हूं नवीन पीडी के नाव युवकोंपर दूसरा प्रश्ना स्वामी विवेकानंद के अनुसर भारत के राष्ट्रिया आदर्शि क्या है तियाग और सेवा तीसरा कौन सब की अपेक्षा उत्तम रूप से कारिय करता है निहिस्वार्ति चौता प्रश्न का उत्तर किस शक्ति के सामने सब शक्तियां दब जाएगी यिच्चा शक्ति चात्रों आप सही तरह हिज्जे की जो गलती के बिना अगर लिखना सीके तो आपको अपने आप ज्यादा अंक आने की संभावना जो रहते हैं चौता प्रश्न का उत्तर है यिच्चा शक्ति पांचवा असंभव को संभव बनाने वाली चीज क्या है प्रेम पांचवा प्रश्न का उत्तर है प्रेम चटा जो अपने आप में विश्वास नहीं करता वह क्या है नास्तिक टेक्स्ट बुक को देखके या पाटे पुस्तक को देखकर स्पेलिंग याने हिज्जे को देखके सही सही शब्द या उत्तर लिखना चाहिए चात्रों सात्वा कम जोरी किसके समान है मृत्यू आटवा सबसे पहले हमारे तरुणों को क्या बनना चाहिए मजबूत क्या है मजबूत नाइन्थ वन प्रत्यक आत्मा क्या है अव्यत ब्रह्म्हा ठीक है अव्यत ब्रह्म्हा दस्वा प्रश्ण नावयुवक उंको किसकी तरह सहनशील होना चाहिए अभी-अभी मैं पाट पड़ाते समय बतायाना प्रुत्वी माता की तरह आद्स प्रश्ण का उत्तर है और एक बार कहता हूं ध्यान से सुनिये चात्रों पहला प्रश्ण का उत्तर है नव पीडी के नव युवकों दूसरा प्रश्ण का तियाग और सेवा तीसरा निहिस्वार्ती पांचवता इच्छा शक्ती पांचवा है प्रेम चटा नास्तिक सात्वा है मृत्यू आट्वा है कम मजबूत नवा है अव्यक्त ब्रह्मा दस्वा प्रश्ण का उत्तर है पृत्वी माता ठीक है अभी सेकेंड में को बतावूंगा ये लिकी है दिरे दिरे ठीकता रहा लिख लिया चात्रों अभी दूसरा में निमने लिखे ते प्रश्णों के उत्तर लिखिये पहला प्रश्ण का जो उत्तर है भारत वर्श का पुनरुत्तान कैसे होगा इस प्रश्ण का जो उत्तर है पेज नमबर फिफ्टीन फिफ्टीन में दूसरा पैराग्राफ पूरा लिखना है उसमें अगर एक दो पंक्ती को चांट कर सही उत्तर को लिखना है पेज नमबर फिफ्टीन फेटन प्याइराग्राफ पूरल को दूसरा त्याग वरू सेवा के बारे में स्वा्मी विवेकानंद जी के ज़किया है जूसरा पैराग्राफ मैं भारत के राश्ट्रिया आदर्श है त्यागवर सेवा से लेकर देखकर मुझे प्रसन्नता ही होगी यहां तक लिखना है तीसरा प्रशन स्वदेश भक्ती के बारे में स्वामी विवेकानंद जी का आदर्श क्या है इसको पेज नंबर स्वदेश भक्ती कोई बता सकते हैं स्वदेश भक्ती पेज नंबर 18 में हैं देखो मेरे तरुणा तरुणियों स्वदेश भक्ती की चर्चा करते हैं पेज नंबर 18 में तीसरा प्यारा ग्रफ पूरा है मगर पूरा लिखने की जरुरते उसमें प्रमुख ताहा जो रहने वाले विचार को विशे को लिखना है पांचवा प्रशन चौता प्रशन सर्वधर्म सहिष्णुता के बारे में स्वामी विवेकानंद जी के विचार लिकी ये सर्वधर्म सहिष्णुता यहां पर है पेज नंबर 20 याने 20 नीचे आईए नीचे से दूसरा प्यारा ग्राफ मैं अभी तक के सभी धर्मों को स्विकार करता हूं वहां से लेकर जोती स्वरूप परमात्मा को प्रत्यक्ष करने में लगे हुए हैं यहां तक चौता प्रशन का जो उत्तर लिखना है पांचवा शिक्षा के बारे में स्वामी विवेकानंद जी क्या कहते हैं शिक्षा के बारे में पेज नमबर ट्वंटी याने लाश्ट दो पंक्तियां हैं लाश्ट टू सेंटेंस जो है वहां से लेकर पेज नमबर ट्वंटी वन का जो पहला प्याराग्राफ में जो है उसको लिखना है मैं जो कह रहा हूँ न उसको यथावत नहीं लिखना चाहिए उसको पढ़िये दो दो बार पढ़िये बाद में उससे आधारिता विचार को अपने शब्दों में लिखकर आप अपना जो नोड्स तयार करना है मेरे नवा युवक युवतियों मैं बार बार कह रहा हूँ हर पाट के बाद मैं कह रहा हूँ बाकी विचार में आपको रडिमेड नोट्स मिल रहे हैं मगर हिंदी में नहीं दे रहे हैं इसलिए आप क्या करना है जैसे मैं कह रहा हूँ उसी को सुनकर या टेक्स्ट बुक के आधार पर आप अपना जो नोड्स तयार करना है नहीं तो मार्केट में मिलने वाले दिखदर्शन जो है न वो दिखदर्शन को लेकर आप तयार करना पड़ता है हाँ हाँ तीसरा मेश संदर्ब स्पस्टी करन कीजिए यह तो मैं आपको बता चुका हूं पहले संदर्ब लिखना कि बाद में व्याक्या लिखना बाद में स्पस्टी करन लिखना बाद में विशेश इस तरह चार पाइंट्स को लिख कर येक एक पाइंट्स में उत्तर लिखते जाना पहला है प्रसंग दूसरा है संदर्बा तीसरा है स्पष्टी कराई और चौता है विशेश इस अम्श के द्वारा यहाँ पर पांच प्रश्न जो दिया गया है वो पांच प्रश्नों का उत्तर जैसे मैं कहाना उसी तरह लिखना है ठीक है चौता विलो में शब्द लिखिये आपको पता है आपोजिट वरड याने विरुद्ध पदा जो कहते हैं न वो आशा निराशा सादारन असादारन स्वदेश, विदेश, स्वार्ती, निहिस्वार्ती, कीर्ती, अपकीर्ती, शिक्षित, अशिक्षित, पवित्र, अपवित्र, जन्म, मरण, निर्धन, धन्वान, मजबूत, कम्जोर, धर्म, अधर्म, नास्तिक, आस्तिक नेक्स्ट समानार्तक शब्द लिकिए नवीन नया पुरोहित पुजारी जंगल वन विपिन पहाड जंगल सरे पहाड पर्वत इश्वर भगवान साहस धीर तरोना, युवक, अधिक, ज्यादा इस तरह मैं जो कहाना उसी शब्द को लिकना है वैसा नहीं है उसके बदले समानार्तक शब्द दूसरा शब्द अगर आपके दिमाग में है तो वो भी लिख सकते है मैं जो कहा उसी को लिखना है वैसा नहीं है ठीक है नेक्स्ट निमने लिकी ता अनुच्छेद पढ़कर उस पर आधारीत प्रश्णों के उत्तर लिकिए अनुच्छेद अनुवक, यूवक, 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 देखिए यहाँ पर अनुच्छेद याना पैराग्राफ दिया गया है उसी के नीचे पांच प्रश्ण दिया गया है ये पहले पैराग्राफ को ठीक तरह पढ़ियें बाद में पांच चोटे-चोटे प्रश्ण दिया गया है उदाहन के अंतरगत हमारा आदर्शुवा के क्या है उसका वुत्तर है मरते दम तक गरीबों और पददलितों के लिए सहानुबूती यही हमारा आदर्शुवा क्या पहला पंग्ती में ही दिया गया है उसी को लिखना है बस उसी तरह आप लिखिए दूसरा किसके प्रति आस्था रखनी चाहिए देखिया यिश्वर के प्रति आस्था रखो तीसरा पंग्ती में है कि तीसरा प्रश्ना किसकी आवश्यकता नहीं है किसी चाल बाजी की आवश्यकता नहीं है कि अच्छों तीसरा पंग्ती में ही तीसरा प्रश्nın का उत्तर है दूसरा और तीसरा प्रश्न का उत्तर है जो तर्शन हा तुम किसके समान हों अर किसम्ह लाश्ट पंग्ती में है देखिए सिम्हतु लिया होंगे यह 1277 लिखना है हमें किसे जगाना है भारत को और पूरे संसार को जगाना है हर प्रश्ण का उत्तर उदर यी उस पैराग्राफ में ही है उसको आप क्या कीजिए बहुत बढ़िया लिखकर अपना नोट्स आप ही तयार करके जब काले जाओगे ना तब लेकर आने से आप में से जो भी तुरुटियां जो रहते हैं न वो तुरुटियों को मैं मौलियम आपन करके दे देता हूं बाद में उसको सही तरह लिखने के आदत में आप जाना पड़ता है ठीक है यह है युवावन से नामक गद्य का जो कथा या सारामशा और कथा के आदार पर रहने वाले एक शब्द या वाक्य में रहने वाले प्रश्णों का उत्तर दूसरा दो तिन पंक्तियों में लिखने वाले प्रश्णों का उत्तर और तीसरा है ससंदर्व सहित व्याक्या कीजिए वो है और चौता है विलोम शब्द की हैं और पांच्वा है समानार्थ तक और चटा है अनुच्छेद को पढ़कर दिया हुआ जो प्रश्न का वुत्तर लिखना है शायर मैं समझ गया हूं कि आप बहुत बढ़िया नोट्स तयार करके रखते हैं रखेंगे इस आस्ता से इस यकीन से आज का जो कक्षा जो है उसको समाप्थ करूंगा मेरे नवयुव का युवतियों धन्यवाद